हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होगे, बढ़िया होगे। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं cdac के बारे में। cdac होता क्या है एंड इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, फ़ीस कितनी है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। प्लस ये भी डिस्कस करेंगे कि आपको cdac करना चाहिए कि नहीं, एंड cdac नहीं कर रहे तो इसका alternate क्या है वो भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो पहले जान लेते हैं cdac है क्या। तो cdac कुछ नहीं दोस्तों, एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्स की तरह है, पीजीडी कोर्स की तरह। एंड इसका जो ड्यूरेशन है सिक्स टू एट मंथ का इसका ड्यूरेशन है। एंड जो इसका फुल फॉर्म है centre of development of advance computing, okay, ये इसका फुल फॉर्म है जो cdac वर्ड है। एंड ये एक तरह का पीजीडी कोर्स है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं दोस्तों। एंड इसका बेनिफिट ये होता है कि इसका sixty to eighty percent placement ratio है। ओके, तो इसका Placement काफ़ी अच्छा है। एंड इसकी फ़ीस जैसे मैंने बताई eighty thousand to one point five lakh है। ओके, एंड अगर बात करें कि इसमें कौन कौन एलिजिबल होता है, तो सारे इंजीनियर्स एलिजिबल होते हैं जिन्होंने एटलीस्ट ग्रेजुएशन अपना कंप्लीट किया है, चाहे वो मैकेनिकल हो, सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, आप किसी भी ब्रांच से हो, वो मैटर नहीं करता। ओके, पर इसका दोस्तों एलिजिबिलिटी में एक चीज़ आता है, इसकी एक सी कैट एग्ज़ाम है, उसकी एंट्रेंस टेस्ट होती है, वो एग्ज़ाम आपको क्वालिफाई करना होता है, उस रैंक के हिसाब से आपको कॉलेजेस मिलती है। cdac की बहुत सारी इंस्टीट्यूट कॉलेजेस हैं अलग अलग जगह, तो जैसे जैसा आपका रैंक आएगा उसी हिसाब से आपको कॉलेज मिलेगी। एंड हर कॉलेज का अलग अलग Placement है दोस्तों, Placement रेशियो कम और ज़्यादा है। ठीक है, अब बात करते हैं कि इनका एवरेज पैकेज कितना जाता है। ओके, तो इनका एवरेज पैकेज जाता है वो चार से आठ लाख जाता है। एंड दोस्तों ये इससे ज़्यादा भी है, लेकिन मैं एवरेज बता रहा हूँ अगेन, ओके, मैं मैक्सिमम मिनिमम नहीं बता रहा। एवरेज चार से आठ लाख आठ लाख तक का पैकेज सिक्सटी परसेंट लोगों को मिल ही जाता है। ओके, एंड तो मैंने यहाँ पे एलिजिबिलिटी बता दी, कुछ पॉइंट्स कवर कर लिए। एंड कमिंग टू पॉइंट कि आपको ये करना चाहिए कि नहीं, सो, मेरा सजेशन है दोस्तों, अगर आप six to eight months time दे सकते हो और आपको कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है तो हाँ ये कोर्स करो। Eighty thousand to one point five lakh fees है इसकी, करो, because इसके ऑप्शंस भी अच्छे हैं, प्लेसमेंट्स अच्छे हैं। बट अगेन मेरा सेकंड वे ये मानना है कि देखो, अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो मेरा मानना है इसके alternate में कोई भी एक प्रोग्रामिंग कोर्स कर लो। मैंने जावा के लिए काफ़ी बार सजेस्ट किया है पेप कोडिंग इंस्टीट्यूट, एंड एक software तो मैं खुद पढ़ाता हूँ, डेटा साइंस का टूल है जो वो बोलते हैं SAS, statistical analytics system. So मैं तीन लैंग्वेजेस सजेस्ट करूंगा अगर आप बाहर से करना चाहते हो तो, जावा, सैस एंड थर्ड में पाइथन। पाइथन में दोस्तों यही दिक्कत है, सीखने के लिए बहुत ईजी है, बट हर सेकंड बंदा मार्केट में अब पाइथन कर रहा है। ओके, एंड इंडिया में जो बेस है वो अभी जावा का एंड सैस का अच्छा है। सैस पे मैं खुद जॉब करता हूँ क्लिनिकल इंडस्ट्री में। ठीक है, एंड कमिंग टू अगेन एक और पॉइंट ऐड करते हैं, कि cdac क्या आ, सभी इंजीनियर्स को करना चाहिए? तो दोस्तों देखो, cdac उन्हीं को करना चाहिए जिनका कैंपस Placement ना हुआ हो, ठीक है। जिनका कैंपस Placement हो गया हो उन्हें नहीं करना चाहिए। एंड वो लोग भी कर सकते हैं जिनके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, अच्छा स्कोर कर रहे हैं, बट क्या हो रहा है कि उनको अच्छी Placement नहीं मिल रही। तो cdac करने से मे बी आपको 8 लाख तक का या 10 लाख तक का Placement मिल जाएगा। एंड दोस्तों एक और क्वेश्चन कि क्या आप बाहर इंस्टीट्यूट से करते हैं तो क्या उसकी वैल्यू नहीं होती? क्या उसमें 8-10 लाख के Placement नहीं होते? होते दोस्तों। मैं बताऊं, देखो मेरा एक सिंपल सा सजेशन है कि 80 से 1.5 लाख भरने की जगह आप 30 से 50 हज़ार के अंदर आप बाहर से सीख के भी इतना Placement कोर्स कर सकते हो, टू बी ट्रू। और ये CCAT की जो एग्ज़ाम है ना इनकी, उसकी भी फीस है 1500 जितनी। अगर आप खुद के लैपटॉप से देते हो तो 1200 फीस होगी, अगर आप उनके लैपटॉप से देते हो तो 1500 फीस है। तो इन शॉर्ट दोस्तों देखो, अगर आपके पास टाइम है एंड मनी है तो cdac करो, ओके। बट इसमें दोस्तों मुझे बहुत झमेले लगे, CCAT के एग्ज़ाम दो, फिर कॉलेज आपको कैसे मिलती है, फिर वही Placement, सबका Placement नेसेसरी नहीं है, 60 टू 80% रेशियो है। इससे अच्छा दोस्तों मेरा सजेशन क्या है, बाहर से एक कोई इंस्टीट्यूट चूज़ करो, एक programming language चूज़ करो, उसको अच्छे से सीखो, आपका आराम से Placement हो जाएगा। एंड मैं खुद एक मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, मैंने खुद अपनी जर्नी में चीज़ें फील की है। सो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो एंड कोई चीज़ मैंने मिस कर दी हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर पूछना, उसका आंसर करने का मैं ट्राई करूँगा एज सून एज पॉसिबल। तब तक के लिए बाय बाय दोस्त।